हेलो नमस्ते, मैं हूं आपकी होस्ट और दोस्त neha anand और आप देख रहे हैं जागरण डॉट कॉम। अगर आपने अभी तक Dainik Jagran के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लीजिए, क्योंकि कहीं कोई मसाला मिस ना हो जाए। आज है हमारी प्यारी बिब्बोजान का अड़तीसवां birthday. Hindi film industry में Aditi Rao Hydari की पहचान एक्ट्रेस होने के साथ साथ हैदराबाद के शाही परिवार में जन्मी राजकुमारी की भी है। पापा की परी नहीं, the real princess. अपनी अदाओं से सबको कायल कर चुकी अदिति एक शाही परिवार से ताल्लुक रखती है। राजघराने से आने के बाद भी उन्होंने film industry में अपने दम पर अपनी पहचान बनाई। आज फैंस उनकी एक्टिंग के साथ साथ अदाओं के भी कायल हैं। Aditi Rao Hydari अट्ठाईस अक्टूबर उन्नीस सौ अठहत्तर को हैदराबाद के तेलंगाना में जन्मी थी। वो अकबर हैदरी की परपोती हैं। साथ ही वो असम के पूर्व गवर्नर मोहम्मद सालेह अकबर हैदरी की ग्रैंड भतीजी भी हैं। अदिति के परदादा अकबर हैदरी अठारह सौ उनहत्तर से उन्नीस सौ इकतालीस तक हैदराबाद के प्रधानमंत्री रह चुके हैं। इसके अलावा मोहम्मद सालेह अकबर हैदरी अदिति के चाचा हैं। वो असम के पूर्व राज्यपाल रहे हैं। बात करें अदिति के फिल्मी करियर की तो उन्होंने दो हज़ार सात में अपना फिल्मी करियर शुरू किया था। उन्होंने साउथ की मूवी श्रृंगारम से करियर की शुरुआत की थी। इसके दो साल बाद वो बॉलीवुड में आ गई। हिंदी सिनेमा में अदिति ने दिल्ली छह से करियर शुरू किया था। अदिति के जन्मदिन पर हम बात करेंगे बॉलीवुड से उनकी बेस्ट परफॉर्मेंस वाली फिल्मों की, तो शुरू करें। नंबर एक पर है दिल्ली छह। दिल्ली छह में अदिति ने कैमियो रोल कर बॉलीवुड में अपना दाखिला करवाया था। तब उनका लुक भी कुछ अलग था। वो जैसी आज दिखती हैं वैसी वो उस फिल्म में बिल्कुल भी नहीं लगती। नंबर दो पर है पद्मावत। संजय लीला भंसाली के डायरेक्शन में बनी पद्मावत में वैसे तो रणवीर सिंह और दीपिका पादुकोण लीड एक्टर्स में थे, लेकिन अदिति ने भी अपने मौजूदगी से दर्शकों के दिलों पर छाप छोड़ी। उन्होंने रणवीर सिंह की पहली पत्नी मेहरून निसा का किरदार निभाया था। नंबर तीन पर है Taj divided by blood. Padmaavat के बाद अदिति को जैसे इतिहास से जुड़े किरदार निभाने के लिए ऑफर ही मिलने लग गए। एक राजकुमारी के रोल में उन्हें काफी ज्यादा पसंद किया जा रहा है। दो हज़ार तेईस में अदिति ने ताज डिवाइडेड बाय ब्लड में अनारकली का किरदार कर सबको हैरत में डाल दिया था। नंबर चार पर है हीरा मंडी। हीरा मंडी Aditi Rao Hydari की वो फिल्म है जिसमें वो तवायफ बनी थी। लाहौर के हीरा मंडी की कहानी दिखाती इस सीरीज में उन्होंने बिब्बोजान का किरदार निभाया था। इस कैरेक्टर के लिए उनके चेहरे के हाव भाव ही नहीं बल्कि मुजरा कर रही एक महिला का नजाकत भरे अंदाज में चलना भी काफी पसंद किया गया। अदिति राव अब बिब्बोजान से जानी जाती हैं। नंबर पांच पर है जुबली। Aditi Rao Hydari की ये सीरीज हीरा मंडी से पहले साल दो हज़ार तेईस में रिलीज हुई थी। इसमें एक्ट्रेस ने सावित्री नाम का किरदार निभाया था। एक बार फिर उन्होंने अपनी अदाकारी से दर्शकों के दिलों पर छाप छोड़ी थी। साथ ही रेट्रो अंदाज में उनके लुक को भी काफी ज्यादा पसंद किया गया था। बात करें अदिति की अपकमिंग फिल्म्स की तो जल्द ही वो विजय सेतुपति के साथ फिल्म गांधी टॉक्स में नजर आएंगी। इतना ही नहीं, वो हॉलीवुड फिल्म लॉयनेस में नजर आएंगी जिसमें वो महक कौर का किरदार निभा रही हैं।